दोस्तो अगर आप भी रोहित शर्मा शुम्मन गिल और विराट कोली को अच्छा बल्लेबाज मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक किजिएगा दोस्तो भारत और उस्ट्रेलिया के बीच चोथे टेस्ट मुकाबले के पहले दिन शुम्मन गिल और विराट कोली ने जड़ा शतक और जब उस्ट्रेलिया गेंदवाजों के तूटने लगे अर्मान तो रोहित शर्मा और स्रेश आयर ने चोके छको की बरसात कर पहुँचा कि रोहित शर्मा शुमन गिल विराट कोली और स्रेश आयर में से कौन अच्छा बल्लेबाज अपनी कीमती राए हमें नीचे कमेंट में जरूर बताईएगा तो चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसे कि आप सभी तो जानते हैं कि भारत और और उस्ट्रेलि टीम को पहले बल्लेबाजी के लिए आमंत्रड देते हुए टीम इंडिया ने यहां शुरूआत तो अच्छी की लेकिन दोस्तो जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता चला गया वहां मध्यम करम में पूजारा, सिरीकर भरत, अक्षर पटेल जैसे बल्लेबाज काफी जल्दी आ जर्वात की जहां दोनों ही बल्लेबाज अच्छी साज़दारी निभाते हुए नजर आये और इस बीच भारतिय टीम का स्कोर पहले 50 रन के पार पहुंचा, हलाकि बीच में रोहित शर्मा के आउट होने के थोड़े आसार बनते हुए नजर आ रहे थे, क्योंकि यहां पर 42 गिंदों में पूरा कर लेते हैं और दोस्तों रोहित शर्मा एक तरफ आतिशी बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ उनका साथ निभा रहे शुमन गिल्वी कहां पीछे रहने वाले थे, दोनों बल्लेबाज अपने शतक की और अग्रसर हु में टीम इंडिया को पहला बड़ा जटका लगा और अपनी 75 रनों की पारी में रोहित ने पांच चौके और दो छक्के भी लगाये थे जैसा कि आप सब यहां पर स्कोर कार्ड में भी देख सकते हो और रोहित शर्मा के आउट हो जाने के बाद फिर मैदान पर आए चितेस पुजारा भी अपने अर्दशतक को पूरा कर यहां टीम इंडिया के स्कोर को लगातार निरंतरता के साथ आगे बढ़ा रहे होते हैं लेकिन दोस्तों भारत को दूसरा बड़ा जटका चितेस्वर पुजारा के रुप में लगा जांच पुजारा 82 गिंदों में 54 रन बना पाए हाला कि उनके पास आज अपना दोहरा शतक पूरा करने का एक बहतरीन मौका था लेकिन वो यह मौका भुना नहीं पाए जिसके चलते भारत को तीन बड़े जटके अब 278 रनों के कुल स्कोर पर ही लग चुके थे लेकिन यहां पर अब विराट कोली और रविंदर ज जड़ेजा भी अपनी आक्रमक पारी जारी रखते हैं और यहां पर ताबर तोड़ बल्लेबाजी करते हुए वो विराट कोली का बखू भी साथ निवाते हैं जा इस बीच दोनों खिलाडियों के बीच शतकी असाज़दारी भी हो जाती है और देखते ही देखते विराट कोली अपने शतक के बेहदी नस्दीक आ जाते हैं तो वहीं दूसरी तरफ रविंदर जड़ेजा भी अपना अर्ध शतक पूरा कर चुके थे लेकिन दोस्तों यहां पर किसी को क्या ही पता था कि चोत्थे विकेट के रूप में रविंदर जड़ेजा आउट होने वाले है कि पिछले तीन टेस्ट मुकाबले में उन्होंने जैसा प्रदर्शन किया अब वो उसके विपरीत खेलने वाले हैं और यहां पर आयर के बल्ले से खूब चखके चुकों की बरसात देखने के लिए मिल रही थी लेकिन दूसरी तरफ विराट कोली अपना शतक भी पूरा कर 532 रनों पर पहुँच पाया हाला कि अब टीम इंडिया से यही उम्मीद होगी कि दूसरी दिन जब भारत की शुरुआ तो बल्ले बाजी से तो यहां टीम इंडिया जरूर ताबर तोड बल्ले बाजी का यही रुख अपनाए और स्कोर को लगबग 600 से 700 के में लेकर जाए बाकि हम आपको बता दें कि भारत और उस्ट्रेलिया के बीच खेले गए चौत्रे टेस्ट मुकाबले से ठीक पहले खेला गया यह इंट्राइस कौर्डर अभ्याद सत्र के पहले दिन का मुकाबला ता जिसमें भारते टीम ने शांदार बल्ले बाजी की बाकि अब आप बल्ले बाजी को तसमें से कितने नमबर दोगे अपनी किमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा